जय मां डाटकाली भक्तों, आज का जो वीडियो है आप टैगलाइन से समझ गए होंगे, पितृपक्ष के दौरान पितरों का श्राद्ध करते समय किन खास बातों का आपको ध्यान रखना चाहिए और कौन सी वो गलतियां हैं जिन्हें नहीं करनी चाहिए। आप सभी को पता है इस समय श्राद्ध पक्ष चल रहा है, पितृपक्ष चल रहा है और इस भाद्रपद की जो ये प्रतिपदा है, तो इस समय पे जब हम पितृपक्ष की बात करते हैं तो पितरों का जो समय होता है वो यही 16 दिन होता है, यानी कि 17 सितंबर 2024 से इनकी शुरुआत हुई है और समापन जो है वो 2 अक्टूबर 2024 को पितृपक्ष का समापन होने वाला है। तो आप सभी को पता है मैंने कुछ वीडियोस बनाई थी पितृपक्ष को लेकर, जिसको आपने बहुत सारा प्यार दे रहे हो और उसी के साथ मैं चाहता हूं कि आपके साथ इस श्राद्ध पक्ष में कोई भी ऐसी भूल ना हो, कोई भी ऐसी गलती ना हो, कोई भी ऐसा पाप ना हो जिसके कारण आपको किसी भी एक ऐसी घटना का सामना करना पड़े जो आपसे अछूती है, आपने कभी सोचा ना हो, ऐसा पाप कर्म का आपने सामना करना पड़े। तो समझ जानकारी इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको दूंगा कि पितृपक्ष पे किन बातों का ध्यान रखना चाहिए जब आप पितरों का श्राद्ध करते हैं, कौन सी गलतियां हैं जो आपको इन समय पर नहीं करनी चाहिए। क्योंकि पितृपक्ष की जो शुरुआत है ना, वो अश्विन कृष्ण पक्ष की शुरुआत के एक दिन पहले यानी कि भाद्रपद महीने की शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा से ही हो जाती है। इस तरह सभी स्थितियां सामान्य होने पर यह पक्ष 16 दिनों का होता है। पितृपक्ष के पितरों का श्राद्ध उसी तिथि को किया जाता है जिस दिन उनका स्वर्गवास हुआ हो। देखिए, कृष्ण पक्ष के जो केवल प्रतिपदा से अमावस तक की तिथियां जो होती है ना, अगर किसी का स्वर्गवास जो है वो पूर्णिमा के दिन हुआ हो तो श्राद्ध कब करेंगे? इस परेशानी का निवारण के लिए ही शास्त्रों में भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा से महालया यानी पितृपक्ष की शुरुआत का प्रावधान किया गया है। अब इसमें थोड़ी सी जानकारी मैं पितृपक्ष को लेकर दे देता हूँ, श्राद्ध को लेकर दे देता हूँ, जो कंफ्यूजन हमेशा रहता है। वैसे तो मेरी पिछली वीडियोस में आप देखेंगे, जो आप मेरी प्लेलिस्ट में जाएंगे पितृपक्ष की जानकारी को लेकर समस्त पितृपक्ष से रिलेटेड वीडियोस मिल जाएंगे। पर जो आज का जो ये टॉपिक है ना, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मुझसे ऐसे सवाल पूछे जा रहे थे जो मैंने सोचा कि एक वीडियो के माध्यम से आपको उसका उत्तर दे दिया जाए। पर मैं आगे वीडियो जो है बढ़ाने से पहले आप लोगों से हमेशा की तरह निवेदन करना चाहता हूँ, अगर आपकी ज़िंदगी में भी कोई संकट है, कोई परेशानी है, कोई निवारण आपको चाहिए, आप जगह जगह घूम के थक चुके हो और आपको उसका सॉल्यूशन नहीं मिल रहा है, आपने क्या करना है, जैसे मेरा यूट्यूब चैनल का नाम नीचे आप लिंक होते हुए देख रहे हो, Officialdevibhagwatishakti के नाम से, ठीक इसी नाम से मेरा फेसबुक प्रोफाइल भी और इंस्टाग्राम प्रोफाइल भी है। वहाँ मैसेज बॉक्स पे जाके आप अपॉइंटमेंट लिख के मुझे मैसेज कीजिए और अपॉइंटमेंट लिखने के बाद एक छोटी सी अमाउंट पे करने के बाद आप अपना टाइम बुक कराइए। उस निर्धारित समय पे आप मुझसे इंस्टा कॉल या फेसबुक कॉल के माध्यम से बात कर सकते हैं। जो भी प्रॉब्लम होगा मैं आपसे स्वयं बात करके डिस्कस करूंगा और उस पर्टिकुलर चीज़ का, उस एक जो परेशानी आपकी है जिसका निवारण आपको नहीं मिला, उसका हंड्रेड परसेंट, एक सौ एक परसेंट गारंटी के साथ आपको समाधान दूंगा।
ठीक है, अब अगर वीडियो को मैं आगे बढ़ाऊं तो पहले श्राद्ध के बारे में जान लेते हैं कि श्राद्ध कितने प्रकार के होते हैं। तो भविष्य पुराण के अनुसार अगर बात करी जाए तो कुल जो है 12 प्रकार के श्राद्ध होते हैं, जो कि इस प्रकार से होते हैं कि पहला हो गया नित्य, दूसरा हो गया नैमित्तिक, तीसरा हो गया काम्य, चौथा हो गया वृद्ध, पांचवा हो गया सपिंडित, छठा हो गया पार्वण, सातवां हो गया गोष्ठ, आठवां हो गया शुद्धि, नौवां हो गया कर्मांग और दसवां जो है वो दैविक हो गया और ग्यारहवां जो है वो हो गया यात्रार्थ और बारहवां जो है पुष्टि। इस तरीके के बारह श्राद्ध के नाम ये जो है भविष्य पुराण में बताए गए हैं। अब किन बातों का आपने ध्यान रखना है श्राद्ध करते समय, तो मैं वो आपको ज्ञान दे देता हूँ, क्योंकि ये सारी जानकारी आपके पास होना ज़रूरी है। और अगर आपके घर में कोई भी श्राद्ध करता है, रिलेटिव्स हैं, दोस्त हैं, मित्र हैं, अड़ोसी है, पड़ोसी है, उनके साथ ये वीडियो या ये मेरी दी जानकारी आप ज़रूर शेयर करना, क्योंकि हो सकता है कहीं ना कहीं पाप के भागीदार कोई ना कोई ऐसा हो सकता है उनके घर में बन रहा हो और पितृदोष का वो जो है भागीदार बन जाएगा वो जीवन भर के लिए। तो श्राद्ध के दौरान किन बातों का ध्यान रखना है, एक तो सबसे पहली चीज जो है श्राद्ध कार्य दोपहर के समय करना चाहिए, ये आपने ध्यान रखना है। वायु पुराण के अनुसार शाम के समय श्राद्ध कर्म निषिद्ध है, यानी कि मनाही है, क्योंकि शाम का जो समय होता है ना दैत्यों का माना जाता है। तो दिन के समय, दोपहर के समय आप श्राद्ध करें तो फलदायी होगा। दूसरी चीज जो ध्यान रखने वाली है वो ये है कि श्राद्ध कर्म कभी भी दूसरी की भूमि पर नहीं करना चाहिए। जैसे अगर आप अपने किसी रिश्तेदार के घर हैं और श्राद्ध चल रहे हो तो आपको वहां पर श्राद्ध करने से बचना चाहिए। अपनी भूमि पर किया गया श्राद्ध ही फलदायी होता है। हालांकि जो पुण्यतिथि या मंदिर या अन्य पवित्र स्थान या दूसरे की भूमि में नहीं माने जाते हैं, यानी कि कुछ भी इस तरीके के कार्य करोगे तो वो मान्य नहीं होगा। अतः आप पवित्र स्थानों पर श्राद्ध कर सकते हो, परंतु अपने किसी रिश्तेदार, मित्र या किसी और के घर पे श्राद्ध कर्म नहीं कर सकते। तीसरी चीज जो ध्यान रखने वाली है वो ये है कि श्राद्ध कर्म में गाय का घी, दूध या दही का काम में लेना बेहतर होता है। तो शुद्ध चीजों का आप यूज कीजिए, ठीक है, पैकेट वाली चीजों को अवॉइड कीजिए। श्राद्ध में तुलसी और तिल के प्रयोग से पितृगण जो हैं वो प्रसन्न होते हैं। अतः श्राद्ध के भोजन और भोजन से रिलेटेड जो भी चीजें हैं इनका उपयोग जरूर करना चाहिए। श्राद्ध में चांदी के बर्तनों का उपयोग और दान सबसे बड़ा पुण्यदायी बताया गया है। तो ये भी यथाशक्ति अनुसार है, हर किसी के लिए फोर्स नहीं है, तो जो कर सकता है वो प्लीज कीजिए। अगर हो सके तो श्राद्ध में ब्राह्मणों को भोजन में, भोजन जब आप कराएं ना तो उसमें भी क्या है, चांदी के बर्तनों में भोजन कराना चाहिए। अब इसमें मुझे कमेंट आ सकते हैं गुरुजी हमारे पास तो पैसे ही नहीं है, खुद के वांदे पड़े और चांदी कहाँ से लें, तो उन लोगों के लिए नहीं है भाई, जो कर सकता है अफोर्ड वो उन्हीं के लिए है, ठीक है। अगला जो नियम है यानी कि ध्यान रखने वाली चीज़ जो है वो श्राद्ध कार्य दोपहर के समय करना चाहिए, जैसा मैंने बताया, अपनी भूमि पे करना चाहिए या फिर किसी पवित्र स्थान पर करना चाहिए। और श्राद्ध के दौरान हो सके तो चांदी की चीज़ों का उपयोग करना चाहिए, ठीक है। इसके अलावा जो अगली जो चीज़ है वो ये है कि श्राद्ध में ब्राह्मणों को भोजन जरूर कराना चाहिए। जो भी व्यक्ति बिना ब्राह्मण को भोजन कराए श्राद्ध कर्म करता है, उसके घर में पितृ भोजन जो है वो ग्रहण नहीं करते, ऐसा मान्यता है। ऐसा करने से व्यक्ति जो है वो समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। तो जिन लोगों के घर पे अगर ब्राह्मण नहीं आ सकते तो आप किसी मंदिर में जाके उनको कच्चा सामान, आटा, चावल, चीनी, चाय पत्ती, ये सब दान कर सकते हो, कच्चा जो खुद यूज कर सके, ठीक है। अगला जो चीज़ है, जो ध्यान रखने वाली चीज़ है वो ये है कि आपने क्या करना है ना, श्राद्ध से एक दिन पहले ही ब्राह्मण को खाने के लिए निमंत्रण आपने देना है हाथ जोड़ के, ठीक है। और अगले दिन खीर, पूड़ी, सब्जी और अपने पितरों की कोई मनपसंद चीज़ और मनपसंद सब्जी बना बनाकर आपने क्या करना है, ब्राह्मणों को भोजन कराना है। आपके जिस भी पूर्वज का स्वर्गवास हुआ है उसके अनुसार ब्राह्मण या ब्राह्मण की पत्नी को निमंत्रण देकर आपने आना है। और जैसे अगर आपके स्वर्गवासी पूर्वज का एक पुरुष है तो पुरुष ब्राह्मण को, और अगर महिला है तो ब्राह्मणी जो होती हैं यानी कि उनकी वाइफ जो पत्नियां होती हैं उनको भोजन खिलाना चाहिए। साथ ही आपने ध्यान रखना है कि अगर आपका स्वर्गवासी पूर्वज कोई सौभाग्यवती महिला थी तो किसी सौभाग्यवती ब्राह्मण की पत्नी को भी भोजन के लिए आपने निमंत्रण देना ही देना है। अगला जो कार्य है वो ये है कि ब्राह्मण को खाना खिलाते समय दोनों हाथों से खाना परोसना है और ध्यान रहे श्राद्ध में ब्राह्मणों को खाना एक ब्राह्मण को ही दिया जाना चाहिए, किसी और को मत दे देना ब्राह्मण का खाना। ऐसा नहीं है कि आप किसी जरूरतमंद को दे दो। श्राद्ध में पितरों की तृप्ति केवल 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 ब्राह्मणों द्वारा ही होती है। अतः श्राद्ध में ब्राह्मणों का भोजन एक सुपात्र ब्राह्मण को ही कराया जाए। भोजन कराते समय ब्राह्मणों को आसन पर बिठाएं। आप कपड़े या ऊन या कुश, जो कुशा का आसन होता है, कंबल जो होता है, इसका आसन बिठाकर भोजन करा सकते हो। पर ध्यान रहे आसन में लोहे का प्रयोग बिल्कुल नहीं होना चाहिए। भोजन के बाद ब्राह्मणों को अपनी इच्छा अनुसार कुछ दक्षिणा अवश्य दें, कुछ कपड़े यानी कुर्ता पैजामा जो भी आप सोलह श्रृंगार या साड़ी जो भी देना चाहते हो, अगर धोती कोई जिस तरीके से आपकी उस इंसान की मृत्यु हुई है उसी अनुसार आप उनको कपड़ा भी दे सकते हो। अगला जो चीज़ है वो ध्यान रखने वाली ये है कि श्राद्ध के दिन बनाए गए भोजन में से गाय का, देवता का, कौओं का, कुत्तों का और चींटियों के निमित्त भी भोजन जरूर निकालना चाहिए।
किसी भी हाल में कौवे को और कुत्ते को भोजन उन्हें ही कराना चाहिए, ठीक है। उनका भोजन उन्हीं को कराना चाहिए, उनके नाम से अलग से भोजन निकालना चाहिए। जबकि देवता और चींटी का भोजन आप गाय को खिला सकते हो, पर कौवे और कुत्ते का भोजन सिर्फ और सिर्फ कौवे और कुत्ते को ही खिलाना चाहिए। ब्राह्मण आदि को भोजन कराने के बाद ही घर के बाकी सदस्यों या परिजनों को भोजन कराएं। एक ही नगर में रहने वाली अपनी बहन, जमाई और भांजे को भी श्राद्ध के दौरान भोजन जरूर कराना चाहिए। ऐसा ना करने वाले व्यक्ति के घर में पितरों के साथ-साथ देवता भी भोजन ग्रहण करने नहीं आते हैं, वो नहीं करते हैं भोजन ग्रहण। श्राद्ध के दिन अगर कोई भिखारी या कोई जरूरतमंद आ जाए तो उसको भी आदर पूर्वक भोजन अवश्य कराए। इससे क्या होगा, हो सकता है वो पितृ का स्वरूप हो और आपने उसको ठुकरा दो तो वो फिर भोजन, आपकी व्यवस्था सब फेल हो जाएगी, इसमें कोई पुण्य नहीं कमा पाओगे आप। और अगला जो नियम है, अगली जो चीज़ है ध्यान रखने की ये है कि श्राद्ध के भोजन में जो मटर, कांगनी और तिल का उपयोग श्रेष्ठ रहता है। तो ये ध्यान रखना है कि जौ, मटर, कांगनी और तिल का उपयोग ज़रूर करें। तिल की मात्रा अधिक होने पर श्राद्ध जो है अक्षय हो जाता है। कहते हैं तिल पिशाचों से श्राद्ध की रक्षा करते हैं। तो साथ ही श्राद्ध के कार्यों में कुशा का भी बहुत बड़ा महत्व बताया गया है। जब आप तर्पण करते हैं तो कुशा का प्रयोग करते हैं। तो जो लोग तर्पण करते हैं उनको ध्यान होगा कि कभी भी पंडित से आप अगर तर्पण, जब भी आप अपने घर में भोज और ये सब व्यवस्था कराते हो तो वो आपसे कुशा भी ज़रूर मंगाता है, ठीक है। तो ये कुछ चीज़ें हैं जिनकी मान्यता है और मान्यता के अनुसार ही आप श्राद्ध पक्ष को करें और बिना अधूरे ज्ञान के साथ आप ये कार्य ना करें। और जो पितरों की दिशा है वो दक्षिण दिशा है, तो ये सारा कार्य जो है वो दक्षिण दिशा को समर्पित करते हुए करें, ठीक है। तो इस तरीके से अगर आप कार्य करेंगे 101% पितरों का आशीर्वाद मिलेगा, वो प्रसन्न होंगे और जो भी काम आपके रुके हुए हैं, बंधन है, बाधा है, शादी ब्याह, कर्जा उधारी, रुका हुआ धन, फंसा हुआ पैसा, बच्चे नहीं हो रहे हैं या डाइवोर्स केसेस, कुछ भी अगर लीगल केस में फंस गए, सब चीज़ों से पितृपक्ष में आप वो कामनाएं मांग के ये कार्य कीजिए, आपको उन सभी परेशानियों का समाधान जल्दी से जल्दी मिल जाएगा, ठीक है। अगर आपको भी मेरे वीडियोस अच्छे लग रहे हैं प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा, वीडियो को लाइक करके जाइएगा, ज़रूरतमंद लोगों के साथ शेयर करना ना भूलें और कमेंट में जय माता दी ज़रूर लिखें। सभी भक्तों को जय माता दी, जय माँ डाट काली।